Non cyclic photophosphorylation, non cyclic photophosphorylation, non cyclic photo, non cyclic इसको क्यों कहते हैं और इसको z-scheme के नाम से भी जाना जाता है, z-scheme के नाम से जाना जाता है। अब ये z-scheme है क्या? क्या हमने शौक में इसको जेड के साइज में बनाया जाता है? ये जेड कैसे बनता है, कोई मुझे बताएगा ये जेड कैसे बनता है? आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा भी होगा ना। हाँ, नॉन साइक्लिक की बात करें तो ये z-scheme है। एक्चुअली इसको भी हिल एंड बेंडाल ने दिया था। किसने दिया था? हिल एंड बेंडाल, ठीक, हिल एंड बेंडाल मतलब फोटो light reaction है। light reaction को तो हिल एंड बेंडाल ने ही डिस्कवर किया था। तो ये जो z-scheme है उसमें सबसे पहले क्या है, देखो हम बना रहे हैं और आप समझने की कोशिश, भरपूर कोशिश करिएगा, अगर नहीं समझ में, ठीक है। ये सारे हम पहले पिगमेंट अरेंज कर दे रहे हैं, और ये पिगमेंट किस बेसिस पे अरेंज होता है, तो ये हो गया फियोफाइटिन, फिर उसके बाद क्या आता है, फियोफाइटिन के बाद क्या आता है भाई, प्लास्टोक्यूनोन आता है ना, प्लास्टोक्यूनोन आता है। तो हमने ये बना दिया प्लास्टोक्यूनोन। प्लास्टोक्यूनोन के बाद क्या आता है, प्लास्टोक्यूनोन के बाद आता है आपका साइटोक्रोम बी सिक्स एफ। फिर ये क्या आता है, फिर आता है प्लास्टोसियानिन। ये ब्लू दिख रहा है या नहीं दिख रहा होगा ना, थोड़ा बहुत तो दिख रहा होगा, बहुत बस समझ लेना। ब्लू हमने क्यों बनाया उसका कुछ रीजन, ब्लू किस लिए बनाया गया उसका किस, कुछ रीजन। ये अगेन पी एस वन है, ये एक्साइटेड स्टेट में आया, थोड़ा सा रुक जाओ, यहाँ बना रहे हैं, ये पी एस वन है।
और ये फिर यहाँ पे क्या है, ए ज़ीरो ए वन, ठीक है, पेरिडॉक्सिन, बस हम बना रहे हैं। ये है पी सिक्स एटी और ये है पी एच ई फियोफाइटिन और ये है प्लास्टोक्यूनोन, ये है साइटोक्रोम बी सिक्स एफ, ये है प्लास्टोसियानिन और ये है पी सेवन हंड्रेड और ये है ए ज़ीरो ए वन, फिर ये है फेरिडॉक्सिन। और फेरिडॉक्सिन ने फिर किसको ट्रांसफ़र किया, एक एंजाइम होता है N A D P plus और N A D P H, ठीक, ये फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है। आ, ये अब आप देखो ये क्या है, ये क्या है, ये ऐसे क्यों बनाया गया है? ये ऐसे इसलिए बनाया गया है कि इसने लाइट एब्जॉर्ब किया। सपोज करो इसने ऐसे लाइट एब्जॉर्ब किया, कितना, 680 नैनोमीटर, ठीक, 680 नैनोमीटर। इसका इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में चला गया। किसका इलेक्ट्रॉन? क्लोरोफिल ए का। ये 680 क्या है? क्लोरोफिल ए है ना, ऑफ रिएक्शन सेंटर सेकेंड। ये एक्साइटेड स्टेट में गया। कोई भी इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में है तो वो ग्राउंड स्टेट में आना चाहेगा, ठीक है। तो हमने इसको पी सिक्स एटी एक्साइटेड बना दे रहे हैं, यहाँ पे पी सिक्स एटी एक्साइटेड बना दे रहे हैं। अभी ये क्या है, ये आपका पी सिक्स एटी एक्साइटेड है, इसको हम ऐसे लिख दे रहे हैं पी सिक्स एटी और स्टार लगा दे रहे हैं, मतलब ये इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में है। फिर ये इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी पास करेगा फियोफाइटिन को। Pheophytin is the primary electron acceptor. फिर प्लास्टोक्यूनोन, प्लास्टोक्यूनोन से cytochrome B six F, cytochrome B six F से प्लास्टोसियानिन, ठीक, प्लास्टोसियानिन, प्लास्टोसियानिन ये अपना ये इलेक्ट्रॉन यहाँ ट्रांसफर करेगा और इसने भी तो ये एब्जॉर्ब कर रहा है क्या, that is what the 700 nanometre की लाइट ये भी तो एब्जॉर्ब कर रहा है। जब ये एब्जॉर्ब कर रहा है तो इसका इलेक्ट्रॉन भी तो एक्साइटेड स्टेट में जा रहा है। इसका इलेक्ट्रॉन जब एक्साइटेड स्टेट में जा रहा है तो यहाँ पे हम कहेंगे ये क्या है, ये है हमारे पास पी सेवन हंड्रेड एक्साइटेड, और यहाँ से इसने अपना एनर्जी इसको दिया, यहाँ से अपना एनर्जी इसको दिया, यहाँ से इसको दिया, और फाइनली पेरिडॉक्सिन ने, और यहाँ पे जो एंजाइम लग रहा है, यहाँ पे जो एंजाइम लग रहा है इस कन्वर्जन में, इस एंजाइम को हम लोगों ने क्या नाम दिया था, N A D P plus reductase enzyme. Rahul Chauhan pheophytin के पास, आप क्यों जा रहे हो फियोफाइटिन के पास राहुल जी? राहुल आपको अच्छा पेरिडॉक्सिन, अब पहले बताओ कि ये डायग्राम आपको समझ में आया? पी सिक्स एटी ये सब हमने ये मॉलिक्यूल्स किस, आ, आ, मतलब उसमें अरेंज किया है, ये मॉलिक्यूल किस में अरेंज किया है, एनर्जी किसकी कम है। और हमने कहा था एनर्जी मतलब हमेशा हायर टू लोअर जाएगी, ठीक है, हायर टू लोअर ट्रांसफर होगा, जिसकी एनर्जी ज्यादा होगी वो अगले कम वाले को ट्रांसफर करेगा, ठीक है। तो आप कहेंगे ये कम है, ये कम है, ये कम है, ये कम है, फिर इसके बाद ये इसकी एनर्जी इस तरीके से जा रही है, मतलब एक तरीके से हम कह रहे हैं ये डाउन हिल जा रही है, फिर ये अप हिल, फिर ये डाउन हिल, है ना। डाउन हिल का मतलब low to high, sorry high to low, फिर ये अप हिल है और ये फिर अगेन डाउन हिल है।
ठीक, in term of oxidation reduction potential या एनर्जी के टर्म में हमने इसको अरेंज किया है। ठीक है, इसको हमने किसके, अ, उसमें अरेंज किया है? ये एक जेड जैसा स्कीम बन रहा है कि नहीं? आप देखेंगे यहाँ से यहाँ ऐसे ऐसे एक जेड जैसा स्कीम बन रहा है। इसको हम जेड स्कीम का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं? जेड स्कीम का नाम देते हैं। जल्दी से बताइए, यहाँ तक सभी को एकदम क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है? बताओ किसी को कोई दिक्कत? इसको हमने किसका नाम दिया? जेड स्कीम का। अब आप एक बात बताओ कि स-, सबसे पहले कौन काम कर रहा है? पी एस टू काम कर रहा है कि P S one? P S two काम कर रहा है। लेकिन देखो आप जरा, जिस वक्त 680 नैनोमीटर, ये लगभग 4 फोटॉन की लाइट होती है। हमने कहा था लाइट ऐसे ही नहीं होती है, लाइट क्वांटा में होती है, यूनिट में होती है। ये भी लगभग 4 फोटॉन की लाइट एब्जॉर्ब करती है। दोनों सेम, दोनों, दोनों सेम टाइम लाइट एब्जॉर्ब करेंगे, पी एस वन भी और पी एस टू भी। प्लास्टोसियानिन को जरा ध्यान से देखना, प्लास्टोसियानिन को हमने ब्लू कलर से बनाया है ना, दिख रहा है कि नहीं प्लास्टोसियानिन? प्लास्टोसियानिन दिख रहा है आप सभी को? अब दिखेगा, अब रुको, ब्लू कलर, क्योंकि ये कॉपर कंटेंट, यहाँ से क्वेश्चन बहुत तेजी से पूछे जाते हैं। ये क्या है? प्लास्टोसियानिन। अब दिख रहा होगा प्लास्टोसियानिन। मैम एक बार स्टार्टिंग से रिपीट कर, रिपीट कर रहे हैं यार, अभी तो शुरू ही नहीं किया इसको। देखो सबसे पहले लाइट एनर्जी का एब्जॉर्प्शन हुआ, बताओ एब्जॉर्प्शन हुआ या नहीं? किसने एब्जॉर्ब किया? दोनों ने, पी एस टू ने भी। और मुझे प्लीज, अ, अ, इलेवन फोर्टी फाइव, मतलब टेन फोर्टी फाइव पे मुझे रिमाइंड करा देना, ठीक है, क्लास बंद करने के लिए प्लीज, अगर हम भूल गए तो बहुत इंपॉर्टेंट काम है। टेन फोर्टी फाइव पे रिमाइंड कराना आप, ठीक। सबसे पहले दोनों ने लाइट एब्जॉर्ब किया और पी एस टू का इलेक्ट्रॉन भी एक्साइटेड स्टेट में गया, पी एस वन का भी इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में चला गया, ठीक है। इतनी बात कितने लोगों को समझ आ रही है, है ना? इसके बाद अब ये पी एस टू तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा। अगर ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हुआ और ये भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, पी एस वन भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, तो पी एस टू की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को कौन फुलफिल करेगा? वाटर। हम कहते हैं ना जल ही जीवन है। अ, ऑक्सीजन इवॉल्व हुआ, 4 प्रोटॉन और 4 इलेक्ट्रॉन। पी एस टू की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को PS2 की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को फुलफिल कौन करेगा? वाटर की फोटोलाइसिस। भैया तुम इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट ना रहो, ठीक है। इसको ये इलेक्ट्रॉन जो जनरेट हुआ है वाटर की फोटोलाइसिस से, ये PS2 को मिल जाएगा। लेकिन PS1 की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को, क्योंकि फोटोलाइसिस ऑफ वाटर PS2 पे होता है, PS1 पे तो नहीं होता। ये रीजन भी हमने आपको बताया था, PS2 अप्रेस्ड रीजन में होता है, वहां वाटर टिक सकता है, नॉन अप्रेस्ड रीजन में तो वाटर टिकेगा ही नहीं ना। तो ये हमने आपको क्या बताया है कि जो PS2 है, PS2 की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को फुलफिल करता है वाटर की फोटोलाइसिस से जनरेट हुआ इलेक्ट्रॉन। लेकिन PS1 की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को कौन फुलफिल करेगा? ये PS2 वाला इलेक्ट्रॉन। PS2 वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ आया और यहाँ। ये इलेक्ट्रॉन किसका है? PS1 का है। अब देखो ये मतलब फालतू का जो है ना, फालतू का आप लोगों को इतनी चुल मची रहती है, हमें समझ में नहीं आ रहा है। एक डी कुमार नहीं है क्या जी? रविंद्र वर्मा, डांट सुनना है क्या आपको? तेरे से बनती भी नहीं है, तेरे बिना चलती भी नहीं है, है ना, ये वाली हालत हो गई। डी कुमार हैं, बहुत सभ्य हैं और बहुत शांत हैं, बहुत टैलेंटेड हैं, ठीक है, वो शांति से पढ़ रहे हैं, आप लोग की तरह चक्कर पकड़ नहीं कर रहे हैं कौन है कौन नहीं है, ठीक, समझ रहे हो? इतना उतावलापन, मतलब पढ़ भी रहे हैं शांति से, आज वो शांत बैठे हुए हैं तो भी उनको एक्साइटेड करना है, ये बिल्कुल जो है मतलब हद ही है, अब हम क्या बोले, है ना। शांति से पढ़ना नहीं है, मतलब आज क्लास में इतनी शांति कैसे है, ठीक है, शांति कैसे हो सकती है क्लास में? फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है? फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर हमारा NADP प्लस है। हम कहाँ थे कहाँ चले गए समझ ही नहीं आ रहा है। हम अभी यहाँ थे, हम चले गए NADP प्लस के पास। देखो यही होता है, है ना, बीच में बात बात करोगे तो एक पूरा एक लंबा गैप हो जाएगा। इन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर से लेके पूरा पहुंच जाएंगे हम फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर तक। प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है? This is the primary electron acceptor, ठीक। PEA का मतलब क्या होता है? Primary electron acceptor.
मैम आपको कैसे पता कि वो है क्लास में? ये अपनी अपनी बात है ना, अब सारी बात आपको कैसे बता दें, चुपचाप से पढ़ाई करिए आप लोग, ठीक है। तो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है? फियोफाइटिन। तो ये इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में है और इसको किसने एक्सेप्ट किया? फियोफाइटिन ने। फिर प्लास्टोक्यूनोन ने। प्लास्टोक्यूनोन जो है वो mobile electron, mobile electron carrier है, मोबाइल इलेक्ट्रॉन। इसको अब हम कल की क्लास में बेहतर तरीके से समझाएंगे। इलेक्ट्रॉन आया साइटोक्रोम बी सिक्स एफ। आप अपना वो डायग्राम याद करो, साइटोक्रोम बी सिक्स एफ ने क्या किया होगा? ल्यूमन के अंदर प्रोटॉन डाला है, ल्यूमन के अंदर क्या डाला है? प्रोटॉन डाला है। और, और इसके बाद आया प्लास्टोसियानिन। प्लास्टोसियानिन ने किसको इलेक्ट्रॉन दिया? पी सेवन हंड्रेड को, मतलब पी सिक्स एटी की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को, ठीक है। पी सिक्स एट्टी, देखो डी कुमार आपके चाहने वाले बहुत हैं, ठीक है, सब परेशान हैं और सबको पता है आप क्लास में हो, तो इसलिए आप नाराज मत रहना, ठीक है, और आप आराम से क्लास करना। पी सी जो है सब मिस कर रहे हैं, है ना। देखो जैसे हिमांशु चौधरी बता रहे हैं, हमें भी पता है, है वो क्लास में। और मैम आपको कैसे पता कि वो क्लास, मतलब यही एक मुद्दा रह गया है पढ़ाई के बीच में। सही बात है, इतनी भी शिद्दत से पढ़ा लो लेकिन उसमें मिर्च मसाला तो चाहिए ही। अब वो जो, अ, हमारे देश की जो मीडिया है ना, वैसा बनना चाहते हो आप लोग, वैसा चाहते हो आप, है ना, मतलब मसाला चाहिए, मसाला। मीडिया क्या दिखाएगी? अब पढ़ लो आप लोग, पढ़ लो, नहीं तो हम क्लास वैसे भी बंद करने वाले हैं। इतना बेहतरीन डायग्राम बनाया आपके लिए, कभी ज़िंदगी में ऐसा डायग्राम किसी के लिए नहीं बनाया है। अपने बेटे के लिए बनाते हैं थोड़ा गाजर मूली और बैगन और उसके बाद टमाटर, ठीक है, आम वाम बनाते हैं, तो वहाँ से सीख गया मैं ऐसा डायग्राम बनाना, ठीक है। तो इतना बेहतरीन डायग्राम आपके लिए लेके आए। कभी आज तक ऐसा डायग्राम बनाया था बताओ? हर क्लास के स्टूडेंट हैं यहाँ पे। पी एस टू कैसे फुलफिल करेगा पी एस वन का डेफिशिएंसी, फिर से बता दीजिए। देखो भाई, आप ये सोचो, मेरी बात एकदम ध्यान से सुनना है। पी एस टू ने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इसने मतलब लाइट एब्जॉर्ब किया तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया। तो ये जब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, अब ये इलेक्ट्रॉन तो यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से, से पास ही हो रहा है ना, यहाँ आ गया P S P C one P C तक आ गया प्लास्टोसियानिन, और सेम टाइम पे पी एस वन भी तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हुआ है, तो पी एस वन ने भी अपना इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में भेजा है, तो वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट नहीं है। तो पी एस वन की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को पी एस टू से आया इलेक्ट्रॉन, पी एस टू से आया इलेक्ट्रॉन फुलफिल करेगा, और पी एस टू की इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को वाटर फुलफिल करेगा, ठीक है, वाटर फुलफिल करेगा। तो अब हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो है, हमारे पास क्या हुआ, ये, ये इलेक्ट्रॉन निकला कहाँ से? ये इलेक्ट्रॉन निकला है पी एस टू से, और ये एक्सेप्ट किसने किया? N A D P plus ने एक्सेप्ट किया है और एन ए डी पी एच बना लिया। मतलब ये इलेक्ट्रॉन एक जगह से निकला है और दूसरी जगह पे गया है, है ना, ठीक है। इतनी बात सभी को समझ आ रही है। आप यूँ समझिए कि जब आप एक बॉल को वो करते हो, ठीक है, ऊंचाई से गिरा दो, एक बॉल को ऊंचाई से गिराओ, तो जब आपने बॉल को ऊंचाई से गिराया, वो बॉल जमीन पे आया, तो उस वक्त उसने कुछ एनर्जी अपनी रिलीज कर देगा कि नहीं? एनर्जी कुछ जमीन में चली जाएगी, रिलीज करेगा। तो आपने एक हाई एनर्जी से उसको गिरा रहे हो और उसकी कुछ एनर्जी लॉस हो गई। अब अगला जो टप्पा खाएगा वो उससे पहले वाले से, एक टप्पा खाया, लेकिन उसके बाद आप कुछ ना करो, वो दूसरा टप्पा खाएगा, तीसरा टप्पा, हर बार उसका वो हाइट छोटी होती चली जाएगी। इसका मतलब वो हर बार अपनी एनर्जी किसी न किसी को रिलीज कर रहा है। सेम वही है कि आपने इलेक्ट्रॉन दिया और एकदम हाई एनर्जी थी उसके पास, और उसने अपनी एनर्जी धीरे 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 मॉलिक्यूल को देते चले गए, मॉलिक्यूल को देते चले गए, और फाइनली में जब उसकी एनर्जी पूरी तरह से खत्म हो गई तो उसे, उसे किसी ने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ने एक्सेप्ट करके उसकी ज़िंदगी बना दी। समझना इस बात को, जब हम आपको, अ, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन पढ़ाएँगे, कहाँ पे ATP बना, माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, वहाँ पे भी यही बात बताएँगे, है ना, कि अभी इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है और इसने धीरे धीरे अपनी एनर्जी हर मॉलिक्यूल को देते देते वहाँ से ट्रांसफर होते होते जब फाइनली इसकी एनर्जी एकदम कम हो गई तो इसे एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ने एक्सेप्ट कर लिया और वो क्या बना दिया, उसको एक नया नाम दे दिया, क्या, NADPH बन गया। NADPH कभी ना बनता अगर इलेक्ट्रॉन ना मिलता और मीडियम स्ट्रोमा से प्रोटॉन ना मिलता। प्रोटॉन कहाँ से आया? स्ट्रोमा से, स्ट्रोमा से आया, आया है ना। इसको सीधे सीधे यही वाले डायग्राम में देखो ना, पी एस टू और यहाँ से इलेक्ट्रॉन, यहाँ से ये, ऐसे ऐसे, यही सारी घटना तो हुई है। अब ये तो स्ट्रोमा है, इसको हमने जस्ट वहाँ बना दिया, ये स्ट्रोमा है। देखो फोटोलाइसिस ऑफ वाटर ल्यूमन में हो रहा है, प्रोटॉन का ग्रेडियंट ल्यूमन में बढ़ रहा है, है ना, ठीक है, इतनी बात सभी को समझ आ रही है। वही घटना को हमने इस तरीके से, ये एक्चुअली में थैलेक्वाइड में इस तरीके से होता है, इस, इसको हमने यहाँ पे ऐसे एक्सप्लोर करके बना दिया है, हाँ बना दिया एक्सप्लोर करके यहाँ पे बना दिया है। बताओ समझ में आ रहा है z-scheme. अब आगे की क्लास कल हम लोग कंटिन्यू करेंगे, पहले अब इसको समझना क्या है रिडक्शन पोटेंशियल और ये सारी चीजें कल बताएँगे अब, है ना। z-scheme समझ में आना चाहिए, कुछ भी नहीं है।
मैम ये डायग्राम क्या पिगमेंट के कलर के बेसिस पे? नहीं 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 नहीं, पिगमेंट के कलर के बेसिस पे नहीं है, बस हमने प्लास्टोसियानिन को मतलब बना दिया है, प्लास्टोसियानिन को बना दिया है कलर के बेसिस पे। हम्म ठीक है, आगे चले। बिल्कुल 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 वर्षा सिंह, बिल्कुल वही सही है। नहीं क्लास कल, कल, कल मतलब मंडे, मंडे मतलब मंडे मतलब कल तो अब आपकी, कल संडे है ना, कल आपका वही प्रैक्टिस सेट होगा शाम के टाइम, सेल डिवीजन का और ट्रांसपोर्ट इन प्लांट का, दो टॉपिक का होगा, सेल डिवीजन का और ट्रांसपोर्ट इन प्लांट। इसको z-scheme कहते हैं और अब इसके सारे के सारे फंक्शन वगैरह हम कल की क्लास में बताएंगे। जल्दी से बताइए सभी को कैसा लगा, मजा आया? चलो अब हम ना आप लोगों को कलरफुल डायग्राम बना के पढ़ाया करेंगे।